Paper cut Photoshop photo effect frames in PSD, बहुत ही ज़बरदस्त और अमेजिंग। ये आपको छः Unique Photo Effect Photoshop की PSD आपको मिल रही है, जो कि प्यारी सी फ्रेम्स हैं Paper Cut की, और आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारे डिज़ाइन है। तो ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट के अंदर आपको दिया गया, जस्ट आपको photo रिप्लेस करना है, कोई आपको बड़ी चीज़ नहीं चाहिए कि आप इतना स्किल हो, ऐसा कुछ। आप मल्टी कलर इफेक्ट भी लगा सकते हैं इसके साथ में, सब कुछ इसका आप एडिट कर सकते हो और इससे आप प्रोफेशनल रिजल्ट ले सकते हो, वेरी ईजी। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। मैंने आपको बता रखा है कि हम इसको एडिट कैसे करते हैं, डाउनलोड कैसे करते हैं, पासवर्ड वगैरह ये वो सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। सो वीडियो को जरूर फॉलो करें और हमारे चैनल को भी जरूर फॉलो करें।
ओके।
अस्सलाम वालेकुम एंड welcome in DG Pik. आपको पता है कि हमारे चैनल DG Pik के ऊपर बहुत कुछ आप दोस्तों के लिए अपलोड हो रहा है और डे बाई डे इम्प्रूव ही हो रहा है। आपको अच्छे से अच्छा, बेहतर से बेहतर आपको कंटेंट प्रोवाइड हो रहा है, आपको अच्छे से अच्छे फ्रेम्स, जो भी आप ज़्यादा आपकी डिमांड है उसके ऊपर मैं ज़्यादा वीडियोस बना रहा हूँ। जैसे कि अभी इस टाइप से ज़्यादा आपकी डिमांड थी फ्रेम्स वगैरह इस टाइप के, वो मैंने उसके ऊपर ही वीडियो लगातार तीन बना दी है। अभी हम आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं बहुत ही प्यारा फ्रेम्स जो कि कुछ इस टाइप के, जो कि आपने पहले भी डेमो देख लिया है। सो बहुत ही प्यारे Paper Cut Photo Effect है, तो इनको एडिट करना बिल्कुल ईजी है। तो हम फिर जल्दी से फिर एडिट में जाते हैं, फालतू टाइम क्यों ज़ाया करें। हाँ ये ज़रूर, ये तो बात ज़रूर बताना है कि अभी तक भी आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो ज़रूर सब्सक्राइब करके और बेल के आइकॉन पे भी ज़रूर क्लिक कीजिए। Thank you so much. और लास्ट पे कमेंट तो आप करेंगे। तो इसके साथ आपको मिल जाते हैं छः PSD, इमेजेस वगैरह नहीं मिलने वाली है। ओके, तो इसमें से कोई भी जो भी आपको एडिट करना है वो आप ओपन कर सकते हैं। जैसे कि मैं लाइक this, ये दूसरे नंबर वाली photo ओपन कर लेता हूँ PSD को। जैसे आप ओपन करेंगे आपके पास कुछ इस तरह से शो होगा, वेल ऑर्गेनाइज इसके ग्रुप्स आपको शो हो जाते हैं कुछ इस तरह से, टेक्स्ट, इमेज, Paper Cut और सब कुछ, लव ट्री और सब कुछ आपको यहाँ पर शो हो जाता है। फर्स्ट में आपको आता है your photo replace here, तो आपको इधर उधर जाना है तो आपका मर्जी, जैसे कि बैकग्राउंड है, ये इसके साइड में जो Paper Cut Effect शो, शो हुआ है, शेड सा इफेक्ट है, ट्रीज है, लव के आइकॉन्स जो लगे हुए हैं वो, और उसके बाद अलग से और आइकॉन लगे हैं वो, एंड नॉट नॉट मतलब मेरे ख्याल से नॉट लिखा है, नोट लिखना था, है ना। यहाँ पे जो टेक्स्ट वगैरह लिखा है उसके लिए पूरा पूरा ग्रुप इसका बना हुआ है। जो ये टैप है, कोस्ट टिप, ऐसा Paper Effect, ठीक है। ये टॉप Paper Effect आपको नज़र अभी नहीं आएगा, photo लगाने के बाद आएगा। Okay, so image not included and text edit. Okay,
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
चलो भाई, तो हम अभी क्या करते हैं, फर्स्ट में photo लगाते हैं। सो जस्ट इस Smart Object वाली लेयर को डबल क्लिक कर सकते हैं या राइट क्लिक करके एडिट कंटेंट पे जाएंगे। अभी आपको यहाँ पर कुछ भी photo पेस्ट करना है, जैसे कि जाएंगे फाइल, प्लेस लिंकेड और एनी photo.
एंड उसके बाद हम इसको थोड़ा सा अपने हिसाब से रिसाइज कर लेते हैं एंड यस एंड ओके, बस काम हो गया। क्लोज करना है, यस कर, तो आपका काम हो चुका है, ब्यूटीफुल हो चुका है आपका काम। ओके, सो अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर सब कुछ आप रिमूव और एडिट वगैरह खुद से भी कर सकते हैं। इसके फर्स्ट में आता है टॉप पेपर, इसके ऊपर कुछ पेपर टाइप का इफेक्ट दे रखा है, तो आप इसको फिलहाल मैं इस ग्रुप को लॉक करता हूँ ताकि बार बार ये सिलेक्ट ना हो, हमारी लेयर सेलेक्ट। तो हम जैसे ये टैब सेलेक्ट करते हैं तो हम इसको मूव कर सकते हैं, डुप्लीकेट करके किधर और भी ला सकते हैं एंड ओके। उसके बाद जो पीएनजी वगैरह और यूज़ हुई है, उसके बाद पेपर वगैरह यूज़ हुआ है, टैग, ये टैब का पेपर है, हर चीज़ हम एडिट कर सकते हैं। दरख्त है तो वो दरख्त एडिट कर सकते हैं मतलब इस टाइप से, और उसके बाद कुछ भी और एडिट करना चाहे तो कर सकते हैं एंड ओके। यहाँ पर एक इफेक्ट भी लगा हुआ है इस इमेज के ऊपर। यहाँ पर हम नीचे जाएंगे, नोट के बाद आइकॉन ट्री, यहाँ पर इफेक्ट मैक, हम इस फोल्डर को ऑन करते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे इफेक्ट है स्मार्ट फिल्टर ऐसा करके, तो इसको हम जैसे हाइड करेंगे तो आप देखेंगे हमारा photo अभी कैसा है और उसके बाद ये कैसा रहेगा एंड ओके। इस तरह से आप एडिट कर सकते हैं। या ये वाली हम एडिट करते हैं पहले फर्स्ट वाली, हम इस PSD को भी ओपन करते हैं एंड की प्लेयर पे क्लिक करते हैं और इसके अंदर भी उसी तरह से राइट क्लिक करते हैं एंड एडिट कंटेंट पे जाते हैं, फाइल प्लेस लिंक, हम एक और photo डाल रहे हैं यहाँ पे लाइक दिस एंड एंटर करेंगे एंड क्लोज एंड यस। बस इतना सा काम करना है, आपका इफेक्ट रेडी हो जाता है। और अभी आप देखेंगे इसके अंदर एक इफेक्ट भी साथ में आया, जैसे कि ये आप देख सकते हो। अभी हम इसके इफेक्ट मैकिंग को हाइड करते हैं, सॉरी इस फोल्डर को ऑन करके इसका यहाँ पर दिया गया है फिल्टर गैलरी। तो फिल्टर गैलरी को जैसे हम हाइड करेंगे तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमारी नॉर्मल इमेज है। और उसके बाद या हम डालते हैं फिल्टर गैलरी, हाईलाइट करते हैं तो हमारा इफेक्ट कुछ इस तरह से आता है। ओके, ये बहुत ज़बरदस्त इफेक्ट है, अच्छा लग रहा है, Paper Cut Effect है एंड ओके। उसके बाद यहाँ पर है one colour look, try it. तो जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके पास ये देखें प्यारा सा कलर टोन आ जाता है। इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। इस लेयर के ऊपर यहाँ पर इस आइकॉन के ऊपर डबल क्लिक करेंगे तब आपके पास कलर शो हो जाएगा। यहाँ से आप कलर कोई भी चूज़ करेंगे, येलो, ये देखें इस तरह से देखें अभी चेंज हो जा रहा जा रहा है। तो अभी आपको जहाँ पर रखना है, रेड पे रखना है, यहाँ पर रखना है, तो वो आप इजीली जो है वो इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं एंड ओके एंड ओके। तो मुझे यहाँ पर रखा अच्छा लगेगा तो मैं उस टोन के अंदर भी रख सकता हूँ, बस सिंपल। इस तरह से आप इजीली एडिट कर सकते हैं, अपने काम को ज़्यादा प्यारा अमेजिंग बना सकते हैं। बैकग्राउंड को पूरा हाइड कर देंगे और उसके बाद इसका पेपर, टॉप पेपर है उसको भी हाइड करेंगे, यस इफेक्ट को हाइड करेंगे, तब जो है आप इसको एज अ PNG भी देख सकते हैं एंड ओके। तो आपका काम है, आप कैसे इसको यूज़ करते हैं। Thank you so much for watching. उम्मीद है कि ज़बरदस्त और अमेजिंग वीडियो होगा आपके लिए और हमारे चैनल से आपको इतने ज़्यादा ब्रिलियंट वीडियोस मिल रहे होंगे, कंटेंट मिल रहा होगा, आप सीख सकते होंगे, आप सीख रहे होंगे एंड डाउनलोड कर रहे होंगे बिल्कुल फ्री में। और ये फाइल डाउनलोड कैसे करना है या इसका पासवर्ड वगैरह, तो उसके लिए मैंने नीचे वीडियो दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख सकते हैं कि कैसे इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करना बिल्कुल ईजी है, मैं छोटा सा आपको फिर भी बता देता हूँ। आपको जाना है हमारी वेबसाइट dgpik dot com के ऊपर, वहाँ पर आपको सर्च बटन मिलेगा, सर्च में आप लिखेंगे फ्रेम या इसका नाम जो आपको यहाँ पर टाइटल में शो हो रहा है यही आप लिखेंगे, या Paper Cut ऐसा, तो वहाँ पर आपको पोस्ट मिल जाएगा। पोस्ट में जाएंगे और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकेंगे। डाउनलोड के साथ ही, डाउनलोड बटन के साथ ही पासवर्ड भी दे रखा है, तो इस तरह से ईजिली आपको मिल जाता है। या आपको ऐसा समझ नहीं आया, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो ये वाली वीडियो होगी, ये ये वाला वीडियो मैं आपको सेंड करूँगा, three in one download and edit birthday PSD। मगर मैंने इस इसको बताया, बट सेम वही तरीका है जो मैंने इस वीडियो में बता रखा है। तो simple, thank you so much for watching. देखते don't three six three, everything for graphic designing every every day.